आपका स्वाखत करती हूं आज मैं आपको बताने जा रहे हूं मिठा चीला जिसके लिए हमें चाहिए एक कटोरी आठा एक गिलास पानी सौफ एक चम्माच दो चम्माच नाविल का बुरादा एक कटोरी चीनी और इलाइची पाउदर और ऑईल अब हम ग्यास को आउट करेंगे और गिलास पानी गरम करेंगे इसके हम चाहिए पानी गरम हो चुका है अब हम इसमें चीन डालेंगे बस गरम पानी में खोल लीजी या 10-15 मिनित पहले ठंटे पानी में खोल दीजी इसका गोल त्यार हो जाएगा क्यास को बंद कर देंगे इस चीन को बोलेंगे देखे हमारी चाशनी त्यार अगर आपको ब्लादा मीठा चाहिए इसमें आजु कटोरी पीनी और डाल सकते हैं कि यह हमारी चाशनी त्यार होगी है अब यह हम इसको ठंडा होने देंगे इसके बाल में हम चिला बनाएंगे देखे मैंने पानी निकाल लिया है इसमें अब हम इसमें डालेंगे पट्टा यह पानी हमारा ठंडा हो चुका है इलाइजी पाउडर सौफ और नाःय नाःय से ठोड़ा पेस्ट इसका अच्छा हो जाता है अब पोग गोल बुलेंगे उसका पेस्ट बनाएंगे अगर घुल थोड़ा पतला होता है तो हम इसमें आठा थोड़ा और मिला लेंगे कि हमें खोल ना तो ज्यादा पतला करने और ना ज्यादा करने अगर आप गाड़े गरम गरम में मिलाएं दिये तो इसमें बाठे पढ़ जाएंगी इसलिए खोल को खंडा करके यह मिलाएं जो इसमें गाठे ना पढ़ी देखिए रमाने दी खोल त्यार हो जुका है देखिए अब हम कैसान करेंगे अच्छी से गरम होने देंगे पैन को अच्छी से ओल लगाना है वह इसलिए कि हमारा जो चिला है वह चित्के नहीं अच्छी से बन जाएं अच्छी से पूरे तवे पे फैला लेना है ओल को अच्छी से और गैस को कम करना है अच्छी से गरम होने पे हमें करें अच्छी से जाएं करेंगे लिए देपने नहीं करेंगे नहीं पर से नहीं कि इसकी आज देमी रखने हैं हमारा चिल्डा एक तरफ से सिख चुका है और दूसरी तरफ से सिख रहा है इसको अच्छा से धीमी आज में शेखेंगे हम बस जले नहीं अच्छे से दबाके इसको धीमी नहीं आज में सेखने हैं कि कि ए स देन तरफ से से सब्सक्राब एक तरफ दूसे हैं हमारा Uसी पाज में अच्छे खड़ा करेंगे आजे देखे हमारा चिल्ला सिख चुका है अच्छे से इसको कम कर देंगे अच्छे से इस चिल्ले को अब इस चिल्ले को निकार लेंगे ऐसे हम दूसरा चिल्ला बनाएंगे इसके बड़ा ओयल डालेंगे टेस्ट डालेंगे इसके उपर इसके इसी तरह है खला देंगे गोल गोल ज्यादा पतला निकरना निक तो इसमें बारी बंच छेद हो जाते हैं बस हुलका हुलका साथ और छोटे छोटे से मनाना ज्यादा बड़ा बनाओगे तो इसमें छेद निकलेंगे मैं सब्धीनी आजमिस को सिखने देने हमें देखिए चीला सिख्या है अब इसको परटेंगे बनाओंड देख्या ने विलाएंगे ने पिवाते हैं टेंट को कि खाने में बहुत टीस्टी होता है बहुत स्वादिश्ट होता है यह जब दर से सिखा नहीं है अच्छु से से शेखिने से कि आप खीर के साथ अचाच के साथ इसको खाइए बहुत टेस्टी बनता है एक बार मेर में जरूर ट्रैक करके देखिए देखिए हमारा यास को कम करें अगर आपने तेज करा हैं यास को थोड़ा कम कम करती ही सिखेश के हूँ करते हैं कि गैस को बने कर दिशिए हमारा चेल्डा विप्तम तेयार है कि आपिस को खिर के साथ अचार के साथ खा सकते हैं अगर आपको मेरी रेसीपी पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर हाजिर होते हैं नई रेसीपी के साथ धन्य बाद झाल